सब्सक्राइब कर लिजी और अगर यह वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज एक लाइक जरूर करना हमें सब्सक्राइब करना हमें इसके पीछे कारण होता है हमारे जो शरीर होता है पंच महाभोत तत्व छिती जल्पावक कगंस मेरा से मिलकर बना हुआ होता है और इसे ही प्रान्ट सक्ति बूलती है प्राइट सकती के उपर में आत्मा का वाश होता है जब हम निद्रा वस्ता में होते हैं तो हमारा सरेश हो जाता है परन तो हमारी आत्मा जागरी ता वस्ता में होती है हमारी आत्मा के कारण हमारी जो बुद्धी जो तीन तरगी होती है जेतन और जेतन अधी जेतन जो हमारे दोरह भूत काल में के गए कारी है या वर्दमान काल में हम जो कारी करते हैं उसको जोड़ कर एक समुझी तफ़ सुपनफल के मात हम से बताने की कोशिस करती है या संकेत देती है कि आने वाला भविश्य हमारा कैसा होगा अगर हम अच्छे कारे करते हैं तो अच्छे सुपनफल आते हैं और बुरी कारे करते हैं तो बुरी शुपनफल आते हैं तो सुपन में साप को च्छत से किरते हुए दिरना यहा एक नकरात्म कुर्जा का पतिक है मासिक आशन दोश को भी प्रदेशित करता है आपके रिष्टेदार में से किसी का तवियत खराब हो सकता है वीबत्ती यों समस्याएं आपकी बढ़ सकती है तो कुल मिलाकर या एक अशूब सपना है और इस अशूब सपना को दूर करने के लिए आपको अपने इश्टेदेवी देवताओ का ध्यान करना चाहिए या सिव जी के पंचाक्षी मंतर का ध्यान करना चाहिए ताकि इसके नकरात्मा प्रभाव दूर हो जाए और सकरात्मा प्रभाव प्रभावी हो इस पीच्वलवर्ट चैनल पे बहुत सारे सपनों का मिनिन बताया गया है प्लीस आप इस पे विजिट कीज़े बहुत सारे सपनों का मिनिन जानिए और उसका लाब उठाइए इस और आप सभी को सद्वुद्धी रे, सद्माज बतान करे, धन्यवाद